नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं हिंदी से संबंधित भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत एक नया प्रकरण लेकर आपके समक्ष उपस्थित हुई हूँ। इसका नाम है kavyalashan। दोस्तों, एमए से लेकर विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं जैसे कि एलटी, लेक्चरर, यूजीसी नेट, अन्य शिक्षण संबंधी जो भी परीक्षाएं हैं उनके लिए यह प्रकरण अत्यधिक महत्वपूर्ण है। आज हम kavyalashan इसके अंतर्गत जो कुछ भी है उस पर डिस्कशन करेंगे और महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, काव्य के अनेक लक्षण विद्वानों कवियों ने दिए हैं। ये लक्षण अगणित हैं। काव्य का स्वरूप इन लक्षणों में बंध नहीं पाता, फिर भी इन लक्षणों के अध्ययन से हम उसके स्वरूप के विविध रूपों और तत्वों को हृदयंगम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला प्रश्न पढ़ते हैं। भारतीय काव्यशास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ है। ऑप्शन है आचार्य भामहकृत काव्यालंकार, आचार्य भरतकृत नाट्यशास्त्र, राजशेखर कृत काव्य मीमांसा, आचार्य मम्मटकृत काव्य प्रकाश। इसका सही उत्तर है आचार्य भरतकृत नाट्यशास्त्र। यह भारतीय काव्यशास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ है। दोस्तों, यह भी आपके लिए पढ़ना बेहद जरूरी है। जैसे यहाँ पे भामहकृत काव्यालंकार, भरतकृत नाट्यशास्त्र और राजशेखर कृत काव्य मीमांसा, आचार्य मम्मटकृत काव्य प्रकाश, ये इनके द्वारा रचित ग्रंथ हैं। इन्हें भी आप पढ़ लीजिएगा। दोस्तों, नाटक को काव्य का एक रूप मानने से भरत मुनि का जो नाट्यशास्त्र है वह काव्यशास्त्र का सबसे प्रथम ग्रंथ है। भरत मुनि ने काव्य का कोई लक्षण नहीं दिया, परंतु उन्होंने काव्य के कुछ अंगों का विवेचन इसमें किया है, जिसमें रस, गुण, अलंकार, भाव आदि पर मुख्य बल उन्होंने अभिनय पर दिया है। भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में नाटक में काव्य की स्तुति का स्पष्टीकरण करते हुए लिखा है, मृदु ललित पदांग्य गूढ़ शब्दार्थहीनम जनपद सुखबोध्यम युक्तिम नृत्यम योज्यम बहुरसकृत मार्ग संधि संधान युक्तम सा भवति शुभ काव्यम नाटक प्रेक्षकाणाम। दोस्तों, पर यह काव्य की सामान्य परिभाषा के रूप में नहीं है, इसमें नाटक के अंतर्गत प्राप्त काव्य के तत्वों का निरूपण है। आगे देख लेते हैं, काव्य को चौदह विधाओं का आधार किसने कहा है? ऑप्शन है भरत, भामह, मम्मट, राजशेखर। इसका सही उत्तर है राजशेखर ने काव्य को चौदह विधाओं का आधार कहा है।
दोस्तों, कुछ काव्य लक्षण दिए गए हैं तथा उनके प्रतिपादक आचार्य दिए गए हैं। यह परीक्षोपयोगी है और इन्हें पढ़ना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि यूजीसी नेट में ही मैं ऐसे प्रश्न काफ़ी देख चुकी हूँ जिनमें काव्य लक्षण दिए होते हैं और साथ ही उनके प्रतिपादक आचार्य दिए होते हैं और उनका मिलान करना होता है। तो आप इन्हें अवश्य पढ़ लीजिएगा। इसमें पहला लक्षण है शब्दार्थो सहितो काव्यम, यह भामह ने दिया है। तत्दोषो शब्दार्थो सगुणानवलंकृति पुनः क्वापि मम्मट, यह सर्वाधिक जो मान्यता प्राप्त लक्षण है। आगे है वाक्यम रसात्मकम काव्यम, यह विश्वनाथ की परिभाषा है। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, यह पंडित राज जगन्नाथ ने कहा है। शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, यह दंडी के द्वारा दिया गया काव्य लक्षण है। रुद्रट के द्वारा दिया गया काव्य लक्षण है शब्दार्थो काव्यम। शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम, यह आनंदवर्धन के द्वारा दिया गया लक्षण है। यह परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत उपयोगी है। अगला प्रश्न हम देखते हैं। अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है, किसने कहा? ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त, हजारी प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद। इसका सही उत्तर है महावीर प्रसाद द्विवेदी। अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है, यह महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। आगे है कविता को जीवन और जगत की अभिव्यक्ति किसने कहा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र, परमानंद श्रीवास्तव, रामचंद्र शुक्ल। इसका सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल। आगे कुछ हिंदी कवियों के द्वारा दी गई परिभाषाएं हैं काव्य से संबंधित। पहला है काव्य जीवन की आलोचना है, यह प्रेमचंद के द्वारा दी गई है। काव्य आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति है, यह जयशंकर के प्रसाद जी के प्रसाद द्वारा दी गई परिभाषा है। काव्य आत्माभिव्यक्ति है, यह डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा दी गई परिभाषा है। कविता हमारी परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, यह बहुत महत्वपूर्ण है और यह सुमित्रा नंदन पंत के द्वारा दी गई परिभाषा है। कविता द्वारा असंभव को भी संभव किया जा सकता है, यह महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। आगे अंग्रेजी काव्य के लक्षण है। इसमें सबसे पहले मैथ्यू आर्नल्ड ने कहा है कविता मूल रूप में जीवन की आलोचना है। अगला है कविता प्रबल भावावेगों का सहज उच्छलन है, यह वर्ड्सवर्थ के द्वारा कही गई है। सर्वोत्तम व्यवस्था में सर्वोत्तम शब्द ही कविता है, यह परिभाषा कॉलरिज के द्वारा दी गई है। कविता कल्पना और संवेग के द्वारा जीवन की व्याख्या है, यह हडसन के द्वारा कहा गया है।
संस्कृत आचार्यों के द्वारा निर्दिष्ट काव्य के लक्षण, हिंदी आचार्यों के द्वारा और अंग्रेजी जो कवियों ने जो परिभाषाएं दी हैं, इन्हें आप पढ़ लेना, यह परीक्षा उपयोगी है। अगला प्रश्न है, चार वेद, छह वेदांग और चार शास्त्र के अतिरिक्त पंद्रहवीं विधा किसे माना गया है? ऑप्शन है प्रहसन, कला, काव्य, संगीत। इसका सही उत्तर है काव्य। अगला है, कविता में सर्वोपरि महत्व इनमें से किसका है? ऑप्शन है बुद्धि, कल्पना, भाषा, संगीत, तत्व। इसका सही उत्तर है कल्पना। कल्पना को सर्वोपरि माना गया है। इनमें से कौन सा तत्व काव्य के भाव पक्ष का नहीं है? कल्पना, अनुभूति, शब्द चयन और विचार। इसका सही उत्तर है शब्द चयन। यह भाव पक्ष के अंतर्गत नहीं आता। दोस्तों, आज काव्य लक्षण के अंतर्गत जो कुछ भी महत्वपूर्ण है वह सब हमने पढ़ा। ये सब आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि सभी कुछ परीक्षा के लिए अत्यधिक उपयोगी है और परीक्षा में यही पूछा जाता है। आपको यह वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अगर कहीं पे भी आपको डाउट हो तो उसके लिए कमेंट करें। धन्यवाद।